Hi everyone, welcome to First Investment and my name is Shivansh Bhasin. आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं कि कल कौन से स्टॉक्स बेटर परफॉर्म कर सकते हैं, निफ्टी बैंक निफ्टी पे किस तरीके से ट्रेड सेटअप्स लेकर चलना है। सो गाइस, एक अनाउंसमेंट मैं दोबारा करना चाहूंगा, अगर इस वीडियो के अंदर 1500 लाइक्स आते हैं सो कल हम लोग आपसे मिलेंगे लाइव यूट्यूब पे, लाइव मार्केट एनालिसिस करेंगे 8:40 AM पे। यस गाइस, और वहां पर आप लोगों को निफ्टी बैंक निफ्टी के कुछ ट्रेड सेटअप्स प्रोवाइड करवाए जाएंगे। इसके अलावा कुछ स्टॉक्स भी आप लोगों को बढ़िया प्रोवाइड करवाए जाएंगे। सो अगर इस वीडियो के अंदर 1500 लाइक्स आते हैं सो कल आप लोग हमसे मिल सकते हैं लाइव यूट्यूब के अंदर 8:40 AM पे, और हम लोग 3-4 घंटे वहां पर लाइव रहेंगे एंड आपकी सारी क्वेरीज को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। ठीक है गाइस, प्लस इसके अलावा मैंने यहाँ पर कुछ कैंडलस्टिक पैटर्न्स के ऊपर बता रखा है। अगर वो कैंडलस्टिक पैटर्न्स को अगर आप लोगों को और ब्रीफली में जानना है सो आप हमें Instagram पे फॉलो कर सकते हैं। वहां पर हम लोगों ने आप लोगों को कैंडलस्टिक पैटर्न्स के ऊपर मल्टीपल चीज़ें के पोस्ट के थ्रू में बता रखे हैं। सो नीचे डिस्क्रिप्शन पे आप लोगों को Instagram का फॉलो का लिंक मिल जाएगा, ज़रूर जाके हमें फॉलो करिएगा। प्लस वहां पर दो एडिशनल सीक्रेट स्टॉक्स भी आप लोगों को प्रोवाइड हो रहे हैं। प्लस Instagram पे हम लोगों ने एक नई चीज़ और ऐड करी है, एक नया गेम ऐड करा है आप लोगों के लिए गाइस। यस, जो आप लोगों को पता है कि हम लोग दो स्टॉक्स आप लोगों को प्रोवाइड करवाते हैं Instagram पे on a daily basis, reels के फॉर्मेट पे, वीडियो के फॉर्मेट पे। अगर आप लोग उसके अंदर कमेंट्स करते हैं अपने दो स्टॉक्स जो आपको लगता है कि वो ऊपर जा सकते हैं, और अगर वो कल ऊपर जाते हैं तो हम आप लोगों को शाउट आउट देते हैं एंड अपने स्टोरीज पे आप लोगों का नाम डाल के आप लोगों को बताते हैं कि आप लोग विनर हैं। सो अगर आप लोगों को लगता है कि मेरे आपके खुद के ऐसे स्टॉक्स ऐसे हैं जो आपको लगता है कि बढ़िया प्रॉफिट दे सकते हैं ऑन अ परसेंटेज बेसिस पे कल, तो प्लीज़ अपने हमारे Instagram पे जाइए, वीडियो के नीचे कमेंट करिए जो अभी वीडियो पोस्ट होने वाली है दस साढ़े दस बजे, एंड वहाँ पर जाके अगर आप लोग विनर बनते हैं तो आप लोगों को स्टोरी पे ऐड करा जाएगा। तो चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं without wasting any time and देखते हैं किस तरीके से मार्केट कल परफॉर्म कर सकती है।
सो, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं हम लोग अपने चार्ट्स के सेटअप पे आ चुके हैं। सबसे पहला स्टॉक जो मैं आप लोगों के सामने शेयर करने वाला हूँ वो है जेके टायर्स। जेके टायर्स पे आप लोगों को बाय करने की सलाह दी जा रही है। अगर आप लोग यहाँ पर देखेंगे कि आप इस लेवल पे देख सकते हैं, first time resistance, second time resistance, third time resistance, fourth time resistance, एक ट्रेंड लाइन बनती हुई आ रही है। उसका एक ब्रेकआउट देखने को मिला, नीचे आया, मतलब इस ट्रेंड लाइन के ऊपर यहाँ पर ये बहुत टाइम तक कंसोलिडेट करा है, मोर देन अ वीक ये कंसोलिडेट करा। अब कंसोलिडेट करने का रीजन क्या था, आप ये ब्लैक कलर की लाइन देख रहे हैं, मैं इसको रेड कर देता हूं आप लोगों के लिए और इसको थोड़ा सा डार्क कर देता हूं कि आप लोगों को और पहचानने में आसानी हो। ये रेड कलर की लाइन देख रहे हैं, अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखेंगे, ये देख रहे हैं रेड कलर की लाइन पे कितने रेजिस्टेंस फेस करने को मिल रहे हैं। First time resistance, second time resistance, third time resistance, fourth time and fifth time आया है।
सो मल्टीपल रेजिस्टेंस जब एक लाइन पे आते हैं और उसे ब्रेक कर नहीं पा रहा होता तो वो लाइन इंपॉर्टेंट और वीक हो जाती है। अगर ये लेवल, लेवल ब्रेक होता है तो यहाँ पर एक शार्प अप मूव देखने को मिल सकती है। अब यहाँ पर हम लोगों को सिनेरियो को देखकर लग रहा है कि एक ब्रेकआउट आने के चांसेस है। क्यों है? अगर आप देखेंगे पास्ट इस लेवल पे एक बार ब्रेकडाउन आया था, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट फेब 2021 को एक ब्रेकडाउन आया था। उसके अलावा अगर आप देखेंगे रेड कलर की लाइन को फोकस करके देखिएगा कि यहाँ पे हम लोगों को एक भी क्लोजिंग देखने को नहीं मिली है। देख रहे हैं मल्टीपल कैंडल्स वहां तक गई हैं बट क्लोजिंग उसी के नीचे हुई है। यहाँ पर भी सेम सिनेरियो गया है। अब आप इस कैंडल को देखिए, इस कैंडल ने इस लाइन के ऊपर क्लोजिंग दी है which is a very good sign. ये एक छोटा सा रेजिस्टेंस है, अगर ये हर्डल निकल जाता है कल के trading सेशन पे एक क्लियर ब्रेकआउट देखने को मिल सकता है। अब बात करते हैं सर टारगेट्स क्या है। हमें बाय करना है, करंट प्राइस है जेके टायर्स का 130.30 रुपीस का है, हमें 130.80 पैसा के ऊपर बाय करना है। हमारे टारगेट्स होंगे 136 का पहला टारगेट, हमारा दूसरा टारगेट होगा 146 रुपीस का। क्या सर ये कल के कल आ सकता है? मुझे लगता है 136 रुपीस का टारगेट कल के कल आ सकता है या एक से दो दिन के अंदर आ जाएगा, बट 146 के लिए आपको थोड़ा सा पेशेंसली होल्ड करके रखना पड़ेगा। सो अगर आप लोग इसे स्विंग trading भी लेकर चलना चाहते हैं तो डेफिनेटली लेकर चल सकते हैं, बट अगर मुझे 136, 138 के आसपास मिलेगा मैं अपनी प्रॉफिट बुकिंग डेफिनेटली कर लूंगा। ठीक है, ये हमारा फर्स्ट स्टॉक हो गया। Let's move to our next stock.
Next stock है हमारा JSW steel. JSW steel पे अगर आप लोग यहाँ पर क्लियरली देख पा रहे होंगे, आप लोगों को ये ग्रीन कलर की लाइन एक सपोर्ट देखने को मिल रही है, मल्टीपल सपोर्ट्स यहाँ पर हमें देखने को मिले हैं। इसके अलावा अगर आप थोड़ा सा जूम करते हैं, पर्पल कलर की लाइन देख रहे हैं, ये एक रेजिस्टेंस लाइन थी जो हम लोगों ने हाइस को कनेक्ट करते हुए ड्रॉ करी थी। इसका इसने ब्रेकआउट दिया, ब्रेकआउट देने के बाद सस्टेन करा। ये वन आवर का टाइम फ्रेम है जेएसडब्ल्यू स्टील के अंदर। जो इसका प्रीवियस स्विंग हाई था वहां पर रेजिस्टेंस लिया और एक ब्रेकआउट इसने दोबारा दिया। ब्रेकआउट देने के बाद आप देख रहे हैं ये दोबारा अपने प्रीवियस स्विंग हाई की तरफ आ चुका है एंड यहाँ पर इसने पॉज लिया है, तो ये एक रेजिस्टेंस की तरफ एक्ट करके डेफिनेटली चल सकता है। अब यहाँ पर दो सिनेरियो बनते हैं। अगर इस ब्लू लाइन का ब्रेकआउट देता है तो इसका जो प्रीवियस स्विंग हाई है, जो लास्ट स्विंग हाई है, यहाँ तक स्टॉक जा सकता है। हमारा स्टॉप लॉस ये होगा, या तो ये एक बार डिप देने आ सकता है, उसके बाद एक ब्रेकआउट दे सकता है। सो दो अपॉर्चुनिटीज हैं। हमें बाय कब करना है, करंट प्राइस की बात करते हैं जेएसडब्ल्यू स्टील की, तो ट्रेड कर रहा है 713 रुपीज़ पे। जब ये 714.5 रुपीज़ के ऊपर जाना स्टार्ट करता है, listen to me very carefully, 714.5 के ऊपर जाना स्टार्ट करता है तभी आप लोगों को बाय करना है। टारगेट शुड बी 730, 725 के आसपास आप लोग अपनी प्रॉफिट बुकिंग करना स्टार्ट कर देना। Stop loss is 704 rupees, stop loss is 704 rupees. अब अगर ये नीचे आ रहा होता है, इसके ऊपर जा ही नहीं पाता, अगर नीचे ही आ रहा होता है तो यहाँ पर एक बाय करने के मौके सेलेक्ट करना है। यहाँ पर अगर स्टॉक आता है तो आप लोगों को 5 मिनट या 15 मिनट का टाइम फ्रेम ओपन करना है, स्टडी करना है कि कोई रिवर्सल आ रहा है, कोई हैमर कैंडल है, कोई पियर्सिंग कैंडल है, कोई बुलिश इंगल्फिंग कैंडल है।
अगर आप लोगों को नहीं पता कि बुलिश इंगल्फिंग पियर्सिंग कैंडल क्या होती है तो मैंने Instagram पे बहुत अच्छे से समझा रखा है अपने पोस्ट के थ्रू, आप लोग वहां पर जाके डेफिनेटली चेक कर सकते हैं। अब क्या करना है, अगर नीचे आती है तो आप लोगों को रिवर्सल का वेट करना है। This should be our target. Stop loss आप लोग पाँच छः रुपये नीचे रख सकते हैं, ठीक है। So let's move to our next stock. Next stock है हमारा भारती एयरटेल। भारती एयरटेल पे अगर आप लोग देखेंगे, यहाँ पर आप लोगों को क्लियरली दिख रहा होगा कि ये जो ग्रीन कलर का जोन है, ये ग्रीन कलर का जोन जहां पर आप लोग पर्पल कलर के सर्कल्स देख सकते हैं, ये एक सपोर्ट है। मल्टीपल सपोर्ट्स यहाँ पर इसने लिए है। इसके अलावा रिसेंटली एक शार्प फॉल हम लोगों को देखने को मिला, जो कि एक ट्रेंड लाइन रेजिस्टेंस की ट्रेंड लाइन से हम लोगों को देखने को मिल रहा था। एक शार्प फॉल आई, शार्प फॉल आने के बाद अगर आप देखेंगे एक अप मूव आई, एक हल्का सा पुल बैक आया, दोबारा नीचे आया, अपना डबल बॉटम क्रिएट करा एंड यहाँ से अब ऊपर बढ़ना ये स्टार्ट कर गया। ऊपर बढ़ना जब इसने स्टार्ट करा तो इसने अपने प्रीवियस जहां से पुल बैक आया था उसको भी इसने ब्रेकआउट दे दिया है और उसके ऊपर क्लोजिंग दे दी है। सो डेफिनेटली इस पर्टिकुलर स्टॉक पे भी एक बाइंग आ सकती है, डबल बॉटम क्रिएट हुआ है, स्टॉक थोड़ा सा वीक है तो मैं आप लोगों को ये हाइस के टारगेट्स तो बिल्कुल भी नहीं दूंगा, बट मैं मान के चल सकता हूं अगर मैं फिबोनाची का यूज करता हूं from top to bottom, so मैं कह सकता हूं ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट यहां से आप लोगों को सात आठ रुपए इंट्राडे में बहुत इजीली देखने को मिल सकते हैं। आपको करना क्या है, अभी करंटली स्टॉक प्राइस ट्रेड कर रहा है 534.90 रुपीस पे, 535.5 के ऊपर जाता है, आप बाय कर सकते हैं। First target should be 541 and third second target should be 544, 543 के आसपास तक का, ठीक है। अल्टीमेटली टारगेट्स जो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, मैं 550 से लेके 570 तक के आसपास के टारगेट्स एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, जो आने में टाइम लगेगा, बट अगर इंट्राडे में मूवमेंट चाहिए एक डबल बॉटम की तो आप लोग 10-12 रुपये लेकर यहाँ से निकल सकते हैं, ठीक है। तो इस पर्टिकुलर स्टॉक को डेफिनेटली अपनी वॉच लिस्ट में रखिएगा। स्टॉक का नाम है Bharti Airtel. Let's move to our next stock. हमारा नेक्स्ट स्टॉक है वेदांता। वेदांता पे भी आप लोगों को बाय करने की सलाह दी जा रही है। अगर आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि एक बुलिश पेनेंट पैटर्न का एक क्लियर ब्रेकआउट देखने को मिला है। अगर आप देखेंगे कि एक ट्रेंड लाइन हम लोगों ने ड्रॉ करी हुई है जो कि रेजिस्टेंस की है, एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी हुई है जो कि सपोर्ट की है। अब आप अगर देखेंगे तो इस रेंज के अंदर बहुत टाइम से काम कर रहा था। हम लोगों ने देखा एक शार्प अपमूव, देखिए एक कंसिस्टेंट शार्प अपमूव, उसके बाद ये ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट एक महीना कंसोलिडेट करा है। एक महीना कंसोलिडेट, एक रेंज के अंदर कंसोलिडेट करने के बाद ब्रेकआउट देने की तैयारी कर रहा है। सो यहाँ पर इसने ब्रेकआउट ऑलरेडी दे दिया है, इस पर्टिकुलर लेवल पे इसने अपना ब्रेकआउट दे दिया है। हम लोग डेफिनेटली एक बाय पोजीशन इनिशिएट करके चल सकते हैं। ये स्टॉक अभी भी हमारे पास पड़ा हुआ है, हम लोगों ने अराउंड इन बिटवीन ही बाय करा हुआ था six twenty eight, six twenty, sorry, two sixty eight, two sixty nine के आसपास। We are still holding. अब अगर आप लोगों को फ्रेश पोजीशन बाय करनी है तो ये प्रीवियस स्विंग हाई है, ठीक है। ये देख रहे हैं जो प्रीवियस स्विंग हाई है इसका ब्रेकआउट होता है तो आपको बाय करना है। हमारे टारगेट्स जो होंगे वो हमारे टारगेट्स होंगे ये लेवल के, ठीक है। अब यहाँ पर मैं आप लोगों को और थोड़ा सा जूम करके दिखाता हूँ। करंट प्राइस ट्रेड कर रहा है वेदांता का टू सिक्सटी फोर रुपीज़ पे। क्या ट्रेड कर रहा है? टू सिक्सटी फोर रुपीज़ पे।
आपको बाय करना है above two six sorry two seventy four rupees पे ट्रेड कर रहे हैं, टू सेवेंटी फाइव के ऊपर आपको वेदांता को बाय करना है। हमारे टारगेट्स होंगे टू एटी रुपीज़ के, ठीक है, क्योंकि ये प्रीवियस स्विंग हाई है। अगर इसका ब्रेकआउट नहीं होता तो शायद दोबारा नीचे आके फिर ऊपर जाए, बट नीचे आके ऊपर जाना इसका इंपॉर्टेंट है, डेफिनेटली जा सकता है क्योंकि ये क्लियर ब्रेकआउट आया है। बट आप लोगों को सेफ रहना है तो आप लोग टू सेवेंटी फाइव के ऊपर ही बाय करना, टू एट्टी रुपीज़ के हमारे टारगेट्स होंगे, ठीक है। इस पर्टिकुलर स्टॉक को अपनी वॉच लिस्ट पे रख सकते हैं। वेदांता बुलिश पेनेंट पैटर्न का एक ब्रेकआउट देखने को मिला है। Let's move to our last stock. हमारा लास्ट स्टॉक है H C L Tech. H C L Tech आप लोगों को मैंने कल भी प्रोवाइड करवाया था आज के trading सेटअप के लिए, बट इस पर एक ब्रेकआउट नहीं आया, एक पंद्रह मिनट की क्लोजिंग नहीं आई, तो हम लोगों ने आप लोगों को यहाँ पर ट्रेड नहीं दिया। बट अब दोबारा लग रहा है कि ये ब्रेकआउट दे सकते हैं, तो हम लोगों को अपॉर्चुनिटी तो मिस करनी नहीं है। वॉच लिस्ट के अंदर ऐड करे रखिए, जैसे ही ब्रेकआउट आता है हम बाय जरूर करेंगे। आपको पता है कि एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न का ब्रेकआउट आया, ऊपर गया, रीटेस्ट करा है, एग्जैक्ट रीटेस्ट करके अब ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। तो इसके लिए फिफ्टीन मिनट्स का टाइम फ्रेम ओपन करते हैं। पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम अगर मैं ओपन कर रहा हूँ तो यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिल रहा होगा कि जब रीटेस्ट करा, रीटेस्ट करने के बाद भी इसने एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न को डेवलप करा। ये देख रहे हैं, एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न को इसने यहाँ पर भी बनाया है एंड इसका भी ब्रेकआउट की एक्सपेक्टेशंस हम लोग लगा के चल रहे हैं। अब आपको करना क्या है, अगर ये अभी करंट प्राइस है एच सी एल टेक का nine forty five point ninety five, यानी कि अप्रॉक्स मान के चले तो नाइन फोर्टी सिक्स रुपीज़ का है। आपको क्या करना है, जैसे ये नाइन फोर्टी एट के ऊपर पंद्रह मिनट की कैंडल क्लोज करती है, रिपीट कर रहा हूं मैं, नाइन फोर्टी एट के ऊपर पंद्रह मिनट की कैंडल क्लोज करती है, गो फॉर अ बाय। दस रुपए के टारगेट्स आप लोगों को बहुत इजीली मिल सकते हैं। ये देख रहे हैं, ये प्रीवियस स्विंग लो है, स्विंग हाई है, तो ये हमारे टारगेट्स होंगे। आपको इस ब्रेकआउट पे बाय करना है, ये टारगेट्स आपको रखना है। तीन से चार रुपए का स्टॉप लॉस रखिए, पाँच आठ से दस रुपए के टारगेट्स आप लोगों को H C L Tech easily provide करवा सकता है। बट क्लोजिंग का वेट करना और तभी ट्रेड लेना, ठीक है। सो पांच स्टॉक्स तो आप लोगों को बता दिए गए हैं। अब बात करते हैं निफ्टी बैंक निफ्टी के ट्रेड सेटअप्स पे, और आज हम लोगों ने कैसे ट्रेड लिया है कैंडलस्टिक पैटर्न को देख के। सो चलिए बढ़ते हैं अपने trading सेटअप की तरफ। आप लोगों के सामने निफ्टी का मैंने चार्ट ओपन करा हुआ है, वन आवर का टाइम फ्रेम है। वन आवर के टाइम फ्रेम पे अगर आप लोग देख पा रहे होंगे, एक पर्पल कलर की लाइन है जो एक रेजिस्टेंस का एक्ट कर रही है, एक ग्रीन कलर की लाइन है जो कि एक सपोर्ट का एक्ट कर रही है। एक चैनल, एक अपराइजिंग चैनल के अंदर स्टॉक काम कर रहा था, इंडेक्स काम कर रहा था। आज के trading सेशन के अंदर इसका एक ब्रेकआउट देखने को मिला। ब्रेकआउट देखने के बाद इसने रीटेस्ट करा इस कैंडल पे और दोबारा ऊपर गया। सो यानी कि एक मोमेंटम अच्छा है। आप देख रहे हैं कंसिस्टेंटली स्टॉक ये इंडेक्स ऊपर जा रहा है, हर अर्ली कैंडल पे नए हाइस को मेंटेन कर रहा है और प्रीवियस लो को क्लोजिंग ब्रेक बेसिस पे ब्रेक नहीं कर रहा, which is a very good sign. अब लास्ट कैंडल पे देखिए, लास्ट कैंडल पे भी इसने नया हाई बनाने की कोशिश करी, अपनी प्रीवियस क्लोजिंग प्राइस के ऊपर क्लोज करने की कोशिश कर रहा था, बट एक्चुअल पैसा नहीं हुआ। यहां पर अगर आप देखेंगे तो एक शूटिंग स्टार कैंडल बना है, ठीक है। तो ये एक इंडिसाइसिव कैंडल होता है। एक चीज और दिखाना चाहूंगा मैं आप लोगों को, ठीक है, अगर कुछ इस तरीके की कैंडल बनती है, ठीक है, और इसके अलावा कुछ इस तरीके की कैंडल बनती है। ये देख रहे हैं, ये दोनों कैंडल एक ही बार बनती है, ठीक है। कुछ इस तरीके की देख रहे हो, यहाँ पे ये देख रहे हो, पहले एक बुलिश कैंडल बनी, एक ऊपर क्लोजिंग, फिर एक नीचे क्लोजिंग। ये वाला पॉइंट समझे, ये जो मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ, पहले नीचे विक फिर ऊपर विक। जो बॉडी है, इस ये जो रेंज है, ये रेंज इसी के अंदर होती है। ये होता है कि रिवर्सल या ब्रेकआउट। ये जो कैंडल स्टिक होता है इसे कहते हैं रिवर्सल या फिर ब्रेकआउट। ट्रेड कब करना है? ट्रेड करना है जब प्रीवियस हाई ब्रेक होगा तो ट्रेड करना है, यानी कि पंद्रह हज़ार छः सौ पाँच रुपये के ऊपर बाय करना है। और जो नीचे लेवल है, मैं नीचे लेवल आप लोगों को दिखा देता हूँ, ठीक है, इसको हटाते हैं। नीचे जो लेवल है, अगर 15,550 का लेवल ब्रेक होता है, 15 मिनट की कैंडल ऊपर क्लोज करे या नीचे क्लोज करे, आप लोगों को ट्रेड उस साइड ले लेना है। ये जो दो कैंडल बनी है, ये दो कैंडल एक इनडिसाइसिव कैंडल होती है, ये देख रहे हैं, ये एक इनडिसाइसिव कैंडल होती है। इन दोनों पे आप लोगों को इसके नीचे शॉर्ट करना है, मैं दिखा देता हूँ, इसके नीचे आपको शॉर्ट करना है या तो आपको इसके ऊपर बाय करके चलना है। इस रेंज के अंदर अभी आपको ट्रेड नहीं करना। अब बात करें तो एग्जैक्ट इन बिटवीन ही स्टॉक इंडेक्स इसी के रेंज के अंदर है। सो, जिस तरफ हम लोगों को डायरेक्शन मिलेगी हम लोग उस तरफ ट्रेड लेकर चलेंगे। बट अगर कल एक गैप डाउन ओपनिंग होती है, मतलब अगर गैप डाउन खुलता है, अगर 15 20 30 रुपए गैप डाउन खुलता है तो शायद एक सेलिंग प्रेशर आ सकता है और वो वहां से थोड़ा सा नीचे जा सकता है। तो उस पर्टिकुलर चीज़ को आप लोग ऑब्जर्व करके चल सकते हैं। बट अगर गैप अप होता है तो हम लोगों को पेशेंसली वेट करना। अगर गैप डाउन दिख रहा है कि प्री ओपनिंग मार्केट पे गैप डाउन है तो आप लोग एक छोटा सा रिस्क लेके 10-15 पॉइंट ऑप्शंस पे सेलिंग साइड पे जा सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा बात करते हैं बैंक निफ्टी की। बैंक निफ्टी का चार्ट आपके सामने ओपन है। यहाँ पर आप लोगों को मैंने ये ट्रेंड लाइन बताई थी कि ये एक अपर राइजिंग एक ट्रायंगल पैटर्न के अंदर काम कर रहा है, ठीक है। यहाँ पर हम लोगों ने बताया था कि इस पर्टिकुलर रेंज के अंदर, इस ट्रायंगल पैटर्न के अंदर भी ये एक चैनल के अंदर काम कर रहा है और यहाँ पर इसकी क्लोजिंग थी। हमने आपको बोला था कि एक बाइंग आएगी, इस लेवल पे एक बाइंग आई, स्टॉक इंडेक्स कंटिन्यूसली ऊपर गया। अब आप ये ट्रेंड लाइन को देखते हुए आ रहे हैं, ट्रेंड लाइन का इसने ब्रेकआउट दिया पिछले आर पे, मतलब ऑलमोस्ट दो पंद्रह के आसपास इसने ब्रेकआउट दिया। उसके बाद हम लोगों ने दोबारा एक नीचे सेलिंग प्रेशर देखा जो कि इस रेंज के अंदर क्लोज कर गया, ठीक है। अब यहाँ पर भी एक सेलिंग प्रेशर आ सकती है, करना क्या है वो भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ, ठीक है। इसके ऊपर हमें बाय करना है, ठीक है, एंड इस पर्टिकुलर लेवल के नीचे हम लोगों को शॉर्ट करते हुए चलना है। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि मैंने ये लेवल्स क्यों सेलेक्ट करे, ठीक है। तो पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे चलते हैं। पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे अगर आप देखेंगे तो ये इसका जो ओपनिंग क्लोजिंग प्राइस था, जो ये बुलिश कैंडल बनाई और जो इसका ओपनिंग प्राइस था, दोनों सेम है, एग्जैक्ट दोनों सेम है, तो यहाँ पर एक माइनर सा रेजिस्टेंस है। सो ये माइनर सा रेजिस्टेंस अगर ब्रेकआउट देता है तो बाइंग आएगी। लेवल है 35,560 रुपीस का, 35,560 के ऊपर निकलेगा एक अच्छी बाइंग आ सकती है, या फिर ये एक कंसोलिडेशन था, ये कंसोलिडेशन पीरियड था, इसके नीचे अगर निकलेगा तो एक सेलिंग प्रेशर देखने को मिल सकता है। इसके अलावा अगर मैं एक ट्रेंड लाइन भी ड्रॉ कर देता हूँ, अगर ये ट्रेंड लाइन ब्रेक होती है तो भी एक सेलिंग प्रेशर आ सकता है और वहां से 100 से 150 रुपये आप लोगों को ईजिली मिल सकते हैं। ठीक है, अगर इसके ऊपर ब्रेकआउट जाता है तो 100 से 200 रुपये ईजिली मिल सकते हैं। इस रेंज के अंदर कोई भी ट्रेड नहीं करना। वैसे भी कल हम लोग लाइव मिल ही रहे हैं, तो कल लाइव मिल रहे हैं तो कल वहां पर हम लोगों को, आप लोगों को ट्रेड सेटअप्स जरूर बताएंगे कैसे ट्रेड करना है, क्या करना है। So guys thank you so much for listening to this video. इस वीडियो पे अगर 1500 लाइक आते हैं, कल मैं आप लोगों से मिलता हूं लाइव 8:40 AM। आप लोगों को ट्रेड करवाऊंगा निफ्टी बैंक निफ्टी के सेटअप पे कैसे काम करना है, स्टॉक्स पे कैसे बढ़िया स्टॉक्स आप फाइंड कर सकते हो। सो अभी वीडियो को लाइक करिए, 1500 लाइक आते हैं, 1500 लाइक आते हैं तो इस वीडियो पे आप लोगों के सामने कल मैं आ रहा हूँ live. Thank you so much guys for listening this whole video. अगर आप लोगों को ये हमारा चैनल पसंद आ रहा है सो प्लीज़ कंट्रीब्यूट करिए टू सब्सक्राइब दिस चैनल और let's aim for 1 lakh subscribers within this June month. Thank you so much guys, good night.